अब हम MPBoard कक्षा 9वीं के विद्यार्थियों को do as directed बता देते हैं। तो आपके पास do as directed से संबंधित क्वेश्चन है या नहीं ये तो मुझे पता नहीं फिलहाल, लेकिन मैं आपको सारे जितने भी do as directed से क्वेश्चन, अ, संभावना है आने के वो सारे मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। और इससे पहले वाले एक वीडियो में मैंने, अ, आप लोगों को पैराग्राफ बताया था, लेटर बताया था, एसे बताया था और साथ ही साथ फिल इन दी ब्लैंक्स बता दिया हूँ। अभी के वीडियो में हम लोग आगे देखेंगे, तो पहले हम देख लेते हैं do as directed को देख लेते हैं। तो do as directed में पहला प्रश्न देखो, पहला प्रश्न क्या है, children are playing in the park लिखा हुआ है। तो इसे हमें चेंज करना है, किसमें चेंज करना है, change into present perfect tense में आपको चेंज करने के लिए कहा है, ठीक है। पहले मैं आपको ये सारी के सारे, अ, पढ़ के बता देता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं इसका आंसर आपको दिखाऊंगा। इसके बाद देखो अवर है, वी है, प्रोटेक्ट है, शुड है और फॉरेस्ट है, ये लिखा हुआ है। तो इसको क्या करना है, आपको अरेंज करना है, मतलब सही से जमाना है। इसके बाद देखो तीसरा का प्रश्न क्या है, if you don't study regularly you won't learn your lesson, ठीक है। इसमें क्या करने के लिए कहा है, यहाँ पे कहा है कि जहाँ पे इफ है ना, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, rewrite, uh, using, uh, unless, uh, in place of if लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये, अ, इसका मतलब यह है कि जो यहाँ पे इफ लिखा है ना, उसके स्थान पे आपको क्या लेना है, अनलेस लेना है, सीधी सी बात है, ठीक है। इसके बाद देखो चौथा क्या है, Simran know, uh, the answer to the question लिखा हुआ है, मेक निगेटिव, इसे निगेटिव में बनाना है। फिर इसी तरह से देखो the train, uh, was delay, the weather was bad, ठीक है। तो मौसम खराबी के कारण ट्रेन डिले हो रहा है कह रहा है यहाँ पे। तो इसको ये क्या है, कंबाइन सेंटेंस करना है, यूजी, अ, यूज करना है, because का यूज करना है, ठीक है। तो चलो मैं यहाँ पे इन पांचों का आंसर दिखा देता हूँ, ठीक है। तो कैसे बनाना है, तो देखो पहला जो है वो होगा change have played in the park हो जाएगा इसका आंसर। दूसरा का देखो we should protect our forest हो जाएगा। तीसरा का आंसर देखो, अ, unless you study regularly you won't learn your lesson हो जाएगा। पांचवा है Simran knows the answer to the question हो जाएगा। पांचवा है the train was delay because the weather was bad, ठीक है। पांच तक का आपका आंसर मिल गया। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, अ, छठवां, he is very tired he can, he can not work any more. इसके बाद यहाँ पे क्या है, कंबाइन करना है, सो that का यूज करना है, ठीक है। इसका भी आंसर मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले देख लेते हैं। फिर you, अ, you are pen है, कैन है, गिव मी यू लिखा हुआ है, इसको क्या करना है आपको अरेंज करना है, जमाना है, ठीक है। इसके बाद आठवां देखो, he worked very hard he could, uh, he could not pass the exam लिखा हुआ है। इसमें क्या करना है, इसमें बट का उपयोग करना है, ठीक है। इसमें लिखा भी है combine, combine the sentence using but. इसके बाद है, अ, अंकित प्ले, अ, अ, एक सेकेंड, कौन सा है, नौवा है ना, नौवा अंकित प्लेड हॉकी लिखा हुआ है। तो ये क्या करना है आपको, change into present indefinite tense में करना है, ठीक है। इसके बाद दसवां देखो, अ, रोहन स्पीक इंग्लिश, इसको भी क्या करना है, निगेटिव में यहाँ पे चेंज करना है। तो चलो इसका भी आंसर मैं दिखा देता हूँ। तो he is so tired that he can not work any more हो जाएगा छठवां का आंसर। सातवां को हो जाएगा can you give me your pen हो जाएगा, ठीक है, अरेंज करोगे तो। इसके बाद आठवां देखो, we worked very hard but, He could not pass the exam, यहाँ पे बट का उपयोग करना था, हमने बट का उपयोग कर दिया। फिर है Anita did not can't her finger हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखो दसवां क्या है, Rohan did did not speak English हो जाएगा, ठीक है। डिडंट भी बोलते हैं उसी को ना, और did not भी दोनों एक ही है, शॉर्टकट में उसे डिडंट कह दिया जाता है। चलो आगे देखते हैं, इसके बाद ग्यारहवा क्या है, they walk in the dark है, इसे हमें चेंज करना है, पास्ट कंटिन्यू टेंस में चेंज करना है। फिर बारहवा देखो, Ajay is ill he has not come to school today लिखा हुआ है, यहाँ पे सो का उपयोग करना है बारहवा में। फिर तेरहवा क्या है, यहाँ पे देखो तेरहवा में अरेंज करना है, सिंग कैन और सॉन्ग you लिखा है, अरेंज करके बताना है। फिर यहाँ पे चौदहवा में भी देखो ये भी अरेंज करना है, I stand on on leg can लिखा हुआ है, इसको भी अरेंज करने के लिए कहा है, ठीक है। इसके बाद देखो पंद्रहवा क्या है, अनीता कट हर फिंगर लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, चेंज इनटू निगेटिव हो जाएगा। तो चलो इसका भी आंसर देख लेते हैं इन पांचों का। तो ग्यारहवा का हो जाएगा they was walking in the dark हो जाएगा, ग्यारहवा का आंसर है। इसके बाद बारहवा का देखो, Ajay was ill so he है so he has not come to school today हो जाएगा। इसके बाद तेरहवा को देखो अरेंज करने वाला था ना, तो you can sing a song हो जाएगा। चौदहवा भी अरेंज करने वाला है, I can stand on one legs हो जाएगा। फिर पंद्रह देखो, Anita did not cut her finger हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं सोलवा, सोलवा है ही is to weak, एक सेकंड कहाँ पे, हाँ यहाँ पे, he is too weak to lift this box लिखा हुआ है, यहाँ पे सो that का उपयोग करना है, ठीक है। इसके बाद सत्रह देखो, ही ईट्स बनानास, ठीक है, change into passive passive voice हो जाएगा। फिर है अट्ठारहवा है दे प्लेड हॉकी लिखा हुआ है, इसको क्या करना है, इसको भी पेसी वाइस में आपको चेंज करना है। उन्नीसवा देखो, we always can on time लिखा हुआ है, इसको पास्ट इंडेफिनिट टेंस में बनाना है। और बीसवा है he is rich he is not happy, तो यहाँ पे येट का उपयोग करना है, ठीक है। तो चलो इसका भी आंसर दिखा देता हूँ मैं। तो इसका आंसर देखो, he is so weak that he can't lift this box हो जाएगा। फिर है सत्रहवा का है banana bananas are eaten by him हो जाएगा। फिर hockey was being played by them हो जाएगा। फिर उन्नीसवा का हो जाएगा we always come on time हो जाएगा। बीसवा का हो जाएगा he is rich yet he is not happy हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद और है देख लेते हैं, टोटल पच्चीस प्रश्न था ना, तो पच्चीसों को देखेंगे। इसके बाद देखो अगला क्या है, इक्कीसवां है अनलेस लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, जहाँ पे अनलेस है वहाँ पे इफ़ लगाना है। तो सीधी सी बात है, ये दिखाई दे रहा है, पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं बाईसवां, I have taken T लिखा हुआ है, इसको इंट्रो इंट्रोगेटिव में चेंज करना है, मतलब प्रश्नवाचक बनाना है इसको। You went there yesterday, इसको भी इंट्रोगेटिव में करना है, इसको भी प्रश्नवाचक बनाना है। He is taller than you लिखा हुआ है, ये हो जाएगा पॉजिटिव, आपका एक सेकंड ना साफ नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है, पॉजिटिव वाइस हो जाएगा, पॉजिटिव डिग्री हो जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव डिग्री हो जाएगा। फिर है ही साउ अ स्नेक हो जाएगा, तो ये किसमें बनाना है, पास्ट परफेक्ट टेंस में बनाना है। चलो इसका भी आंसर देखते हैं। तो इक्कीसवां देखो, if you work hard you can pass हो जाएगा। बाईसवां हो जाएगा हैव you taken T हो जाएगा। तेईसवां होगा did did you go there yesterday हो जाएगा। चौबीसवां का I am smaller than him हो जाएगा और पच्चीसवां का he had seen a snake हो जाएगा। तो जितने भी do as directed थे आपके प्रश्न बैंक में, उन सारे प्रश्नों का उत्तर मैंने बता दिया यहाँ पे। आप इन सब की अच्छे से तैयारी करना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके जो एग्जाम है उसमें बन रहे हैं प्रश्न बैंक से, इसलिए मैं प्रश्नों, प्रश्न बैंक से जितने भी आईएमपी क्वेश्चन है वो सब मैं आपको बताते जा रहा हूँ और जो जो आने लायक है वो सारे प्रश्न मैं आपको जल्द ही बता दूंगा।